Hello and welcome to Radiant Academy. मैं Amol Chepe आप सभी का स्वागत करता हूं Radiant Academy के इस नए लेक्चर में। आज वैसे तो 15 दिसंबर 2022 है, लेकिन फिर भी आज हम Current Affairs पहले 14 दिसंबर 2022 के देखेंगे और एक अलग लेक्चर अपलोड होगा जिसमें 15 दिसंबर 2022 के Current Affairs होंगे। दोनों एक साथ भी ले सकते थे, लेकिन अलग-अलग ले रहे क्योंकि दोनों एक साथ लेने के से दो प्रॉब्लम्स आ रही थी। पहली तो कंटेंट पूरा नहीं हो पा रहा था, मतलब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिस हो जा रहे थे। दूसरी थी कि अगर साथ लेके सारे पॉइंट्स कवर करने होते तो लेक्चर की लेंथ बहुत लंबी हो जा रही थी, तो सोचा 14 दिसंबर अलग कर लेंगे, 15 दिसंबर अलग कर लेंगे। तो let us start with the current affairs of 14th of December 2022 और देखते हैं हमारे पास आज कौन सी कहानी है। तो जो सबसे पहली कहानी हमारे पास है वो है यूनाइटेड स्टेट्स से। यूनाइटेड स्टेट्स की जो करेंसी नोट्स है उस पर दो सिग्नेचर होती है और ये दोनों सिग्नेचर पहली बार ऐसा हो रहा है कि ये दोनों सिग्नेचर किसी दोनों भी विमेन ने की है। तो ये क्या कहानी है, इसको डिटेल में समझेंगे। US prints first bank notes with women's signature. तो पहली बार ऐसा हो रहा है कि यूनाइटेड स्टेट्स की जो करेंसी है उस पर साइन जो रहेगी, सिग्नेचर जो रहेंगी वो महिलाओं की होंगी। दोनों सिग्नेचर दोनों भी महिलाएं। देखिए अब ये कहानी के पीछे का बैकग्राउंड थोड़ा समझते हैं। यूएस की जो करेंसी नोट होती है उस पर दो सिग्नेचर्स होती है, जैसे मैंने कहा। एक सिग्नेचर जो होती है वो होती है ट्रेजरर की और एक जो होती है वो होती है ट्रेजरी सेक्रेटरी की, बराबर। अब ये ट्रेजरी सेक्रेटरी और ट्रेजरर, इनमें डिफरेंस क्या है वो देखेंगे। देखो सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी यहां आपको मिलेगा, सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी ये बेसिकली एक कैबिनेट मिनिस्टर के पोजीशन है। इसका मतलब मोर और लेस आप समझ लीजिए कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर, तो ये फाइनेंस मिनिस्टर यानी ट्रेजरी ऑफ सेक्रेटरी है। और वहां पे एक डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी है जिसमें जो हेड होते हैं उनको बोला जाता है ट्रेजरर। तो अभी इन दोनों जगह पे महिलाएं हैं, कैसे? तो सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी जो बनी है वो है जैनेट येलेन। जैनेट येलेन ये सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी है। ये पहले फेडरल रिजर्व की भी हेड रह चुकी है, अभी कैबिनेट मिनिस्टर की हैसियत से सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी यानी ऐसा समझिए वहां की फाइनेंस मिनिस्टर है। तो ये महिला बनी है और ये पहली बार महिला है। वेयर एज ट्रेजरर की जो पोस्ट है उस पे लिन मलेरबा है। लिन मेलेरबा, लिन मेलेरबा वैसे मोहेगन ट्राइब से आती है और अभी फिलहाल ट्रेजरर है कहां पे, डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी में। तो लिन मेलेरबा जहां पे है उस पोजीशन में इससे पहले भी बहुत बार महिलाएं रह चुकी हैं, बराबर है। और ये स्पेसिफिक हिस्पैनिक ट्राइब से ही आने वाली महिला, तो जनरली यानी 11 में से 7 बार ऐसा हुआ है कि हिस्पैनिक से ही आई हुई महिलाएं ये ट्रेजरर रही है। कहाँ की?
डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी की, ठीक है। लेकिन फाइनेंस मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर बोले तो वहां पे जो बोला जाता है वो बोला जाता है सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी। तो वो जो है वो पहली बार महिला बनी है जिनका नाम है जेनेट येलन। और इसी वजह से अभी जो नई नोट्स प्रिंट हो रही है, यानी वन डॉलर की और फाइव डॉलर की जो नई नोट उन्होंने पहली बार बनाई, उस पे इन दोनों महिलाओं की साइन थी। आप इन दोनों की तस्वीर यहां देख सकते हैं, जैनेट येलन और लिन मलेरबा। तो इसी कारण दो महिलाओं की साइन अभी यूनाइटेड स्टेट्स की करेंसी पे आपको देखने को मिलेगी और एक बहुत इंपॉर्टेंट ये Current Affairs की न्यूज है। I hope आपको ये किस्सा समझ में आ गया होगा। अब हम चलेंगे अगले पॉइंट की तरफ। तो अगला जो हमारा पॉइंट है वो क्या है? अगला फिर से यूनाइटेड स्टेट्स से है। अब ये, अब क्या हुआ है, अब जो कहानी है वो है मेयर बनने से, मेयर बनने के बारे में। लॉस एंजलिस का नाम आप सभी ने सुना होगा, लॉस एंजलिस एलए जिसको हम कहते हैं। तो एलए की महिला, एलए की मेयर की पद पे पहली बार कोई महिला बैठी है। एलए की मेयर पहली बार कोई महिला बनी है और ये जो लेडी है ये फर्स्ट ब्लैक वुमन, यानी ये फर्स्ट ब्लैक वुमन है जो मेयर बनी है। तो यहाँ पे दोनों चीजें हैं। देखो, पहली बार कोई महिला मेयर बनी है और वो जो महिला है वो ब्लैक भी है, ठीक है। तो इन्होंने दो रिकॉर्ड्स बनाए। एक तो पहली बार कोई महिला मेयर बनी है लॉस एंजलिस की, नाम क्या है इनका, कैरेन बास, है ना। तो कैरेन बास ने यहाँ पे दो रिकॉर्ड्स बनाए। पहले तो first woman and she is the second black person to be the mayor, है ना। तो इसी वजह से वो पहली ब्लैक महिला भी बन गई है कहाँ की, लॉस एंजलिस की मेयर की पद पे। दूसरी दो important Indian appointment, Indian in the sense Indian American की अपॉइंटमेंट के बारे में भी है। अब वहां पे कंज्यूमर फाइनेंशियल प्रोटेक्शन ब्यूरो करके एक ऑर्गेनाइजेशन है, कंज्यूमर फाइनेंशियल प्रोटेक्शन ब्यूरो, इसके जो हेड है वो बने हैं रोहित चोपड़ा, ठीक है ना। तो रोहित चोपड़ा ये सीएफपीबी यानी कंज्यूमर फाइनेंशियल प्रोटेक्शन ब्यूरो इसके हेड बने हैं। और दूसरे बने हैं गौरव शर्मा। आपको यहाँ गौरव शर्मा की भी तस्वीर दिखेगी। ये वहां पे एक फिनटेक फर्म है, फिनटेक यानी फाइनेंशियल और टेक्नोलॉजी वाली फर्म है यूएस में, जो कि न्यूयॉर्क बेस्ड है। इसका नाम है कैपिटलाइज। तो ये उसके हेड बने हैं, ठीक है ना। तो गौरव शर्मा और रोहित चोपड़ा, इन दोनों के भी नाम आपको याद रखना है। साथ में कैरन बास का भी नाम याद रखना है, क्योंकि कैरन बास पहली ब्लैक वुमन बनी है जो लॉस एंजलिस की मेयर बनी है। तो ये दो इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स आपको याद रखनी है। I hope अभी तक जो हमने पांच नाम लिए वो याद हो गए होंगे आपको, है ना। एक तो लिन मेलरबा का नाम था, फिर था जैनेट येलन का नाम जो कि वहां पे फाइनेंस मिनिस्टर या सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी है। तीसरी जिनका अभी हमने नाम लिया कैरन बास जो कि लॉस एंजलिस की मेयर बनी है, है ना। फिर हमने रोहित चोपड़ा का नाम लिया, रोहित चोपड़ा ये सीएफपीबी के हेड बने हैं। और फिर जो हमने नाम लिया वो है गौरव शर्मा। तो गौरव शर्मा ये कैपिटलाइज जो एक फिनटेक फर्म है न्यूयॉर्क बेस्ड, उसके हेड बने हैं। तो ये पांचों नाम आपको एकदम याद हो गए होंगे। चलो अब चलेंगे अपन अगली कहानी की ओर। अगली कहानी क्या है? अगली कहानी है कि टॉप फाइव स्टील कंपनीज है ना, पांच स्टील कंपनीज बड़ी, सिर्फ इतना ही नहीं बाकी अदर्स भी है, फ्यू अदर्स, इनको पीएलआई की स्कीम के लिए चुना गया है। इनको कहां चुना गया है? पीएलआई की स्कीम में चुना गया है। अब पहले तो ये समझेंगे कि ये पीएलआई स्कीम है क्या। पीएलआई का मतलब आपको यहां दिखेगा कि it is a production linked incentive scheme. क्या है ये? पीएलआई का मतलब है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। यहां कहीं लिखा है? हाँ लिखा है, चलो यहां लिखा है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव पीएलआई। अब ये स्कीम है क्या? तो आपको नाम से ही ध्यान में आ जाएगा कि जितना ज्यादा प्रोडक्शन करोगे उतना ज्यादा इंसेंटिव मिलेगा गवर्नमेंट की तरफ से। इससे क्या होता है कि मैन्युफैक्चरिंग में, मैन्युफैक्चरिंग को एक बूस्ट मिलता है, ऊपर से एक्सपोर्ट, सॉरी इंपोर्ट जो हमको करना पड़ता है वो भी कम होता है। एक उदाहरण से समझते हैं। देखो एक स्टील बनाने वाली कंपनी है, वो लेट से एक्स टन का स्टील रोज प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट ने आके उनको बोला कि हमको एक्स नहीं, हमको एक्स प्लस फाइव का प्रोडक्शन चाहिए। अगर आप एक्स प्लस फाइव का प्रोडक्शन करेंगे, आपको एक्स और वो एक्स प्लस फाइव से मुश्किल होगी। लेट्स से थाउजेंड टन्स, हम एग्जांपल लेंगे, कोई कंपनी है थाउजेंड टन्स का स्टील का प्रोडक्शन कर रही है, हम उनको, सरकार उनको आके बोलेगी देखो हमको ज्यादा स्टील इंडिया में बनाना है, आप थोड़ी और मेहनत कीजिए। वो बोलेंगे मेहनत करने के लिए लेबर नहीं है, ये नहीं है, ऐसा प्रॉब्लम है, वैसा प्रॉब्लम है। सरकार बोलेगी देखो आप अगर थाउजेंड टन्स के बजाय हमको अगर बारह सौ टन आप प्रोडक्शन करके दिखाएंगे तो हम आपको कुछ इंसेंटिव देंगे, यानी एक तो आपको टैक्स में कुछ छूट मिलेगी, या आ, कुछ ड्यूटीज माफ होंगी, या कुछ अलग से अलग से कुछ फायदे सरकार की तरफ से मिलेंगे इंसेंटिव के तौर पर। तो बोलेंगे अच्छा ये फायदा हो रहा है तो हम अब हम करेंगे, चलो अब हम बारह सौ टन के प्रोडक्शन पे जाएंगे। बोलेंगे हाँ पंद्रह सौ के ऊपर अगर किया तो और ज्यादा देंगे। परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव जो होते हैं ना उसी टाइप का है। परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव यानी क्या, अगर आप ज्यादा काम करो तो आपको ज्यादा इंसेंटिव मिलेगा। जैसे मार्केटिंग वालों को नहीं होता, अगर इतने प्रोडक्ट बेचे तो इतना फायदा होगा, ये और कमीशन ज्यादा मिलेगा, बस उसी टाइप का है। आप ज्यादा प्रोडक्शन करो आपको ज्यादा इंसेंटिव मिलेगा। तो this is production linked incentive scheme. तो इसके लिए और पांच, इसको तेरह, एक्चुअली ये तेरह सेक्टर्स के लिए गवर्नमेंट ने शुरू की थी, जैसे ऑटोमोटिव पार्ट्स के लिए, ऑटोमोबाइल्स के लिए, ना, काफी सारे सेक्टर्स इसमें इंक्लूडेड है। तो उसमें स्टील के इसमें अभी कितनी कंपनीज को ऐड किया है, 5। आपको नाम याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला तो है टाटा स्टील, फिर है जेएसडब्ल्यू स्टील, स्टील, फिर है जेएसपीएल, एएमएनएस, एएमएनएस इंडिया और steel authority of India limited यानी एसएआईएल। इसके अलावा भी कुछ और कंपनीज है जिनके नाम है Gallant Metalics, Shyam Metalics, Flat Products, Sunflag Iron and Steel. तो इन कंपनीज के भी नाम यहाँ पे शामिल किए गए हैं सरकार द्वारा। ठीक, तो अब इन कंपनीज को पीएलआई स्कीम का फायदा मिलेगा। I hope यहां तक एकदम क्लियर हो गया हो गया। चलो अब चलेंगे अगले पॉइंट की ओर। आगे क्या है हमारे पास? आगे वो कहानी है जिसके बारे में मैंने आपको कुछ दिन पहले भी बताया था, शायद ऑफलाइन क्लास में शायद बताया था, ऑनलाइन में नहीं बताया होगा। लेकिन ये किस्सा क्या है, देखो दो तीन दिन पहले हमने चर्चा की थी कि जापान की एक आईस्पेस नाम की कंपनी है, है ना, स्टार्टअप है, जिसने पहला प्राइवेटली लॉन्च होने वाला एक मून लैंडर वहां से लॉन्च किया था, वहां से यानी फ्लोरिडा से लॉन्च किया था, केप कार्निवल से, अगर आपको याद होगा तो। तो अब उसी से, उसी के बाद मैंने ऑफलाइन क्लास में एक चीज बताई थी कि आ, स्पेस में जाने के लिए स्पेस एक्स ने जो स्पेसक्राफ्ट बनाया है वो जाने वाला था, उसके लिए जापान के एक बिजनेसमैन है, उनका नाम है युसाकू मेजेवा, उनका नाम है युसाकू मेजेवा। तो युसाकू मेजेवा ये जो है ये एक जापानीज बिजनेसमैन है। इन्होंने वो स्पेसएक्स का जो स्पेसक्राफ्ट है जो एलन मस्क की कंपनी ने बनाया है, उसके उसमें 8 सीट्स थी, इन्होंने आठों की टिकट खरीद ली 2018 में, आठों की टिकट खरीद ली। वो बोलेंगे पूरी टिकट मैं खरीद लूंगा, आठों टिकट खरीद ली। और फिर इन्होंने बोला कि एक तो टिकट मेरी है और बाकी जो सीट्स है वो सारी सीट्स मैं फ्री में दूंगा, आपको अप्लाई करना है, आपको बताना है मेरी आने की इच्छा है। तो 3 लाख लोगों ने उसके लिए एप्लीकेशन कर दी ऑनलाइन, बहुत सारे लोग थे इनमें, है ना। अब उसमें से वोटिंग करके लोगों को चुनना था कि कौन आएंगे, इसमें सबसे ज्यादा इंडियंस थे। देखो फ्री में जाने का चांस मिल रहा है हमको, तो जहन्नुम में भी तुम फ्री में ले जाओ, हम आने के लिए तैयार है, ऐसा है अपना। तो अब बहुत लोगों ने नाम दे दिए, उसमें हम इंडिया के एक एक्टर है जिनका नाम है देव जोशी, जो बालवीर नाम की सब टीवी पे सीरियल आती थी उससे जुड़े हुए हैं, या उस बालवीर फेम कह सकते हैं हम उनको। वैसे तो 3 साल की उम्र से ये एक्टिंग कर रहे हैं, लेकिन मेजर जो उनका एक रोल है वो बालवीर का था। तो ये जो देव जोशी है उनका नाम उस 8 लोगों में आ गया। तो अब he is the youngest of the lot, यानी ये जो भी क्रू है जो युसाकू मज़ावा के साथ स्पेस में जाएगा मून के चक्कर लगाने के लिए, कहां जाएंगे? अच्छा स्पेस में जाएंगे तो कहां जाएंगे, ये भी सवाल था। तो ये स्पेस में जाके मून को चक्कर लगाने वाले, तो ये मून को चक्कर लगाएंगे। 6 दिन का ये टूर होगा, it will be a 6 day tour. और ये 6 दिन के टूर में युसाकू मेजेवे का साथ जाएंगे और वहां पे जाने वाले जो ये आठ अलग अलग लोग हैं उनमें ये सबसे यंग है। तो Dev Joshi, Indian TV artist Dev Joshi accompany करेंगे किसको? युसाकू मेजेवा को। कहा? ये जो ट्रिप होगी ना चांद को चक्कर मारने वाली, उस ट्रिप में छह दिन का ये टूर रहने वाला है। इनके साथ और कौन कौन है? काफी सारे लोग हैं, है ना। एक तो जोशी साहब है अपने, देव जोशी, उनके साथ कौन आएगा? डीजे एंड म्यूजिक प्रोड्यूसर आएंगे स्टीव आओकी, बराबर है। यूट्यूबर आएंगे टिम डॉड, येमी, फोटोग्राफर आएंगे करीम लिया, है ना, और रैपर भी आएंगे टॉप। तो ये जो सारे हैं ये लोग भी युसाकू मेजेवा को अकंपनी करेंगे। तो ये होने वाली है धांसू फ्लाइट। परमिशन जैसे मैंने कहा उसमें पहले भी कह चुका हूं किसी क्लास में कि परमिशन अभी इसको मिलने की है, लेकिन अगर परमिशन मिलती है तो ये जाएगा, स्पेसएक्स का स्पेसक्राफ्ट है जो यहाँ से निकलेगा, छह दिन का टूर करेगा, चांद को चक्कर लगाएगा और फिर वापस आएगा। और इनका कहना है कि ये जो भी वहां बनाएंगे, कुछ तो भी ये बनाएंगे, कंटेंट क्रिएटर्स है, कंटेंट बनाएंगे, तो ये कंटेंट यहाँ क्या यहाँ पे आने के बाद लोगों को दिखाएंगे, तो ये वर्ल्ड पीस के हिसाब से काम करेगा, ठीक है। और ये एक स्पेस टूरिज्म का इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, ठीक। ये चीज आपको एकदम क्लियर हो गई हुई। तो इंडिया से नाम आपको याद रखना है, नाम क्या है? देव जोशी का, ठीक, ओके। चलो अगली कहानी है तमिलनाडु से। तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर है एम के स्टालिन, उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट की है। कहानी क्या है? M K Stalin launches Tamil Nadu climate change mission. तो इन्होंने Tamil Nadu climate change mission, sorry, तो एम के स्टालिन ने Tamil Nadu climate change mission launch किया है। अब ये तमिलनाडु पहला ऐसा स्टेट बन गया इंडिया का जिसने अपना खुद का एक क्लाइमेट चेंज मिशन शुरू किया है। हमने वैसे बहुत बार अपने Current Affairs के क्लासेस में देखा है कि इंडिया ने 2070 तक, 2070 तक जीरो कार्बन एमिशन का टारगेट रखा है, बराबर है। लेकिन तमिलनाडु सरकार ने कहा कि हमारा स्टेट तो इसमें सबसे पहले, इससे भी पहले, बहुत पहले ही हम लोग जीरो कार्बन एमिशन पे आना चाहते हैं। जैसे इन्होंने अभी नए जितने भी कोल बेस्ड पावर प्लांट्स होंगे उनको बोल दिया कि अब हम ये नए कोल बेस्ड पावर प्लांट को परमिशन नहीं देंगे, हम ग्रीन एनर्जी ज्यादा प्रोड्यूस करेंगे। इस टाइप की चीजें इस सारे मिशन में होने वाली है, बराबर है। तो नया क्लाइमेट चेंज मिशन लॉन्च करने वाला पहला पहला स्टेट कौन सा हो गया है? तो वो हो गया है तमिलनाडु। और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि इसको लॉन्च जो किया है वो तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन ने किया है। तो I hope ये पॉइंट एकदम क्लियर हो गया होगा। अब हम चलेंगे अगले पॉइंट की ओर। अगली जो कहानी है वो कहानी है आम आदमी पार्टी से रिलेटेड। आम आदमी पार्टी ने राज्यसभा में जो इनके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है संदीप पाठक, इनको नेशनल जनरल सेक्रेटरी करके अपॉइंट किया है।
अब ये नेशनल जनरल सेक्रेटरी अपॉइंट कैसे किया, तो इससे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि अभी जो रिसेंटली इलेक्शन हुए थे, है ना, हिमाचल प्रदेश में इलेक्शन हुए और स्टेट असेंबली इलेक्शंस की बात कर रहा हूं, हिमाचल प्रदेश में हुए और गुजरात में हुए। तो गुजरात में जो इलेक्शंस हुए उसमें आम आदमी पार्टी को 13% वोट्स मिले। कितने परसेंट? 13%। और इसी के साथ आम आदमी पार्टी ये एक नेशनल पार्टी बन गई। अब नेशनल पार्टी बनने के लिए कुछ रूल्स है, जैसे आपके काफी एक तो चार स्टेट्स में आपको सिक्स परसेंट से ज्यादा के आप एक तो जो चार स्टेट्स है वो चार स्टेट्स में आप स्टेट पार्टी का रिकॉग्निशन आपको होना चाहिए। तो आम आदमी पार्टी को वो चार स्टेट्स में स्टेट पार्टी का रिकॉग्निशन मिल गया। देखिए स्टेट पार्टी का रिकॉग्निशन यानी छह परसेंट से ज्यादा का आपका वोट वहां पे होना चाहिए। जैसे दिल्ली और पंजाब ये दो स्टेट्स में तो उनका बहुमत है, तो उनके पास काफी सारा परसेंटेज में वोट है। लेकिन इसके अलावा गोवा में जब इलेक्शन हुए थे पिछले इलेक्शन, उसमें उनको 6.77% वोट मिले, तो वो गोवा में भी स्टेट पार्टी का रिकॉग्निशन है। अब उनको चाहिए था चौथा स्टेट। अब हिमाचल प्रदेश में जो इलेक्शन हुए उसमें तो सिर्फ उनको वन परसेंट वोट मिले, तो वहां पे वो नहीं जमा। लेकिन इनकी बात जम गई कहां पे? गुजरात में, जहां पे इनको थर्टीन परसेंट वोट मिले, जो कि सिक्स परसेंट से ज्यादा है। तो अब इनके पास चार ऐसे स्टेट्स है आम आदमी पार्टी के पास जहां पे वो स्टेट पार्टी है, यानी सिक्स परसेंट से ज्यादा इनका वोट शेयर है। तो इसी बात पे वो एक नेशनलाइज नेशनल पार्टी का उनको रिकॉग्निशन मिला। अब नेशनल पार्टी का रिकॉग्निशन मिलता है तो उनको एक नेशनल जनरल सेक्रेटरी की जरूरत होगी, तो वो उन्होंने किसको अपॉइंट किया है? इन्होंने किया है राज्यसभा में जो इनके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जिनका नाम है संदीप पाठक, उनको इन्होंने नेशनल जनरल सेक्रेटरी करके अपॉइंट किया है। तो ये एक चीज आपको याद रखनी है। दूसरा दूसरा डॉक्टर पीसी रथ, इनका नाम याद रखिए। क्यों? क्योंकि इनको प्रेसिडेंट बनाया गया है कहां का? कार्डियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया। तो कार्डियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट के तौर पे पीसी रथ, डॉक्टर पीसी रथ, इनको चुना गया है। ये एक साल के लिए प्रेसिडेंट रहेंगे, यानी 2023-2024 के लिए ये रहेंगे। तो ये दोनों नाम आपको याद रखना है, संदीप पाठक जो कि नेशनल जनरल सेक्रेटरी बने हैं आम आदमी पार्टी के, इनका नाम, और दूसरे डॉक्टर पीसी रथ जो कि चुने गए हैं president of cardiological society of India के। ठीक है, I hope यहां तक एकदम क्लियर है। अब चलेंगे अपन अगले पॉइंट की ओर। तो अगला जो हमारा पॉइंट है वो है नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप से। अब नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप है ना, ये नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप का जो एडिशन था वो है सिक्सटी फिफ्थ एडिशन। तो sixty fifth edition of national shooting championship ये हुआ भोपाल में। कब से कब तक? ये हुआ 20 नवंबर से लेके तो 12 दिसंबर तक, काफी लंबा चला है, है ना। तो 20 नवंबर से लेके 12 दिसंबर तक नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप ये भोपाल में चली। और यहाँ पे कौन-कौन जीता? यहाँ पे हमको एक नई विनर मिली है जिनका नाम अब तक तो हमें नहीं पता था, लेकिन एक नया नाम आया है। नाम क्या है? Divya, Divya T S. Divya T S, she comes from Karnataka और उन्होंने एयर पिस्टल में, है ना, एयर पिस्टल में इन्होंने गोल्ड जीता है। तो पिस्टल इवेंट में मनु भाकर जैसे या फिर रिदम सांगवान जैसे प्लेयर्स को हरा के इन्होंने इनसे और ज्यादा अच्छा परफॉर्म करके पिस्टल की इवेंट में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा मनु भाकर ने भी गोल्ड मेडल जीता। मनु भाकर जूनियर कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है उन्होंने, ओलंपियन है इसलिए हमको उनके बारे में ऑलरेडी वैसे पता भी है। तो मनु भाकर इन्होंने जूनियर वुमेन्स एयर पिस्टल में गोल्ड जीता। वैसे ही साथ में रिदम संगवान इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता, लेकिन इन्होंने यूथ कैटेगरी में जीता। तो हमको इतना याद रखना है कि जो नई विनर बनी है पिस्टल की कैटेगरी में, पिस्टल इवेंट्स में, वो कौन बनी है? दिव्या टी एस, कर्नाटक से आती है। और दूसरी ये चीज हमको याद रखनी है कि नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप का ये सिक्सटी फिफ्थ एडिशन भोपाल में 20 नवंबर से लेके 12 दिसंबर तक हुआ था। I hope यहां तक के चीजें एकदम क्लियर हो गई होंगी। अब चलेंगे हम लोग अगली पॉइंट की ओर। और क्या है हमारे पास? अरे ये तो बहुत खुशी की बात हमारे लिए है। कौन सी? Retail inflation. Retail inflation eases below six percent, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज। 6% के नीचे पहली बार इन्फ्लेशन आया है 2022 में। 11 महीने पहले 6% से नीचे आया था, है ना। अब 11 महीने बाद पहली बार ये 6% से नीचे आया है। 2022 में तो पहली बार 6% से नीचे आया। ये 6% 6% क्यों लेके बैठे हम लोग? देखो क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जब मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है, है ना, मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है, तब इनका एक इंपॉर्टेंट टारगेट है। टारगेट क्या है? The target is कि इन्फ्लेशन 4% पे रहे, ठीक है, ये इन्फ्लेशन का टारगेट है। लेकिन इसमें प्लस टू माइनस टू चलता है, मतलब माइनस टू से टू परसेंट पे रहे, है ना, और प्लस टू के हिसाब से ये सिक्स परसेंट तक जा सकता है। यानी सिक्स परसेंट तक नहीं जाने देना, ये भी हमारा सिक्स परसेंट से ऊपर जाना ही नहीं चाहिए, ये हमारा मेन टारगेट होता है। तो four percent is the main target, लेकिन प्लस टू उसमें अलाउ होता है, लेकिन छह परसेंट से ज्यादा नहीं जाना चाहिए। पर पिछले ग्यारह महीने से इन्फ्लेशन यानी महंगाई का दर, रिटेल इन्फ्लेशन, खुदरा महंगाई, ये छह परसेंट से ऊपर ही बनी हुई थी। अक्टूबर में, अक्टूबर 2022 का जो डेटा आया था उसमें ये कम हुई थी, सेवन परसेंट से कम पे आई थी, यानी six point seven seven percent पे थी। तब अक्टूबर 2022 में तब ऐसा लगा था कि आरबीआई जो स्टेप्स ले रही है, स्टेप्स कौन से? सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप तो रेपो रेट, जिसको बहुत बढ़ाया जा रहा था, यानी 2.25 बेसिस पॉइंट्स इस साल बढ़ चुका है। तो 2.25 बेसिस पॉइंट बढ़ाने से, जैसे हमने बीच में देखा भी था कि रेपो रेट बढ़ाने से इन्फ्लेशन में कमी आती है, तो इसका कुछ असर हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये भी देख रहे थे हम लोग। तो उसी में ये देखा गया कि 6.7% से ऊपर जो था वो 6.77 पे आ गया था अक्टूबर में, और अब आया है नवंबर का डेटा, तो नवंबर में खुदरा महंगाई दर यानी रिटेल इन्फ्लेशन ये 5.88% पे आ गया, यानी 6% से कम आ गया है। And this is for the first time in 2022 that it has come below, below the 6% mark. ठीक है ना, ये काय पे बेस्ड होता है? तो रिटेल इन्फ्लेशन ये जो होता है it is measured by CPI. CPI का मतलब है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। अब ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बेसिकली 200 अलग-अलग कैटेगरीज में चीजों का एक और 8 मेजर ग्रुप्स में डिवाइड किए हुए जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी एक बास्केट होती है। बास्केट मतलब क्या? एक ऐसी, एक ऐसी चीजों का ग्रुप बना लीजिए जो हमेशा आप इन चीजों की रेट्स पे ध्यान देंगे। तो ऐसी 200 चीजें हैं, उनके, उन पे हमको ध्यान देना है 200 चीजों पे, और ये 200 चीजों की रेट्स कम हो रहे या, सॉरी, कम हो रहे या बढ़ रहे, इन चीजों पे ध्यान रख के आप, अ, ये पता करते हैं कि कंज्यूमर को जो प्राइस लग रही है उसका इंडेक्स कैसे चल रहा है, तो इसको बोलते हैं सीपीआई। तो महंगाई, अगर इन सारी चीजों के दाम बढ़ रहे, इसका मतलब क्या है कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अकॉर्डिंग रिटेल इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, और इनके दाम अगर कम हो रहे तो हमको पता चलेगा कि अच्छा मतलब इन्फ्लेशन कम हो रहा है, बराबर है। तो, अ, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है या कम हो रहा है ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो जैसे हमने कहा रेपो रेट अभी लास्ट, अ, जो, अ, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई थी उसमें भी, अ, रेपो रेट बढ़ाया गया था। तो अभी टोटल इस साल 2.25% से ये बढ़ाया जा चुका है, जिसका असर आपको रिटेल इन्फ्लेशन पे दिख रहा है। ठीक है, चलो अब चलेंगे हम अगले पॉइंट की ओर। अगली कहानी क्या है हमारी? हमारी अगली कहानी है वो है, अ, स्पोर्ट्स से ही रिलेटेड है, लेकिन स्पोर्ट्स में कहां से? तो क्रिकेट से रिलेटेड। क्रिकेट में हर सा-, हर महीने ICC player of the month चुना जाता है। Player of the month men और विमेन, इस दोनों कैटेगरी में चुना जाता है। तो नवंबर 2022 के प्लेयर ऑफ द मंथ का जो अवार्ड है ये दो व्यक्तियों को मिला। मेन, मेन में, अ, मेल की जो कैटेगरी है उसमें मिला है जॉस बटलर को, और फीमेल जो मिला है वो मिला है सिद्रा अमीन को। ठीक है ना, तो सिद्रा अमीन जो पाकिस्तानी विमेन्स टीम, अ, में है उनको मिला है women player of the month for November, और जॉस बटलर जो कि इंग्लैंड से है तो इनको male player of the year का अवार्ड मिला है। वैसे अगर हम अक्टूबर का देखें, अक्टूबर 2022 का कौन था? अक्टूबर 2022 में विराट कोहली और निदा दार इनको मिला था, है ना। विराट कोहली और निदा दार, इनको मिला था। तो विराट कोहली ये तो इंडिया से है, सभी को पता है, है ना। और निदा दार, तो Nida Dar she is from, Nida Dar she is from Pakistan. तो देखिए निदा दार ये पाकिस्तान से है। तो आ, दो, अक्टूबर 2022 का जो अवार्ड था प्लेयर ऑफ द मंथ वो निदा दार को मिला था, वो भी पाकिस्तान वुमेन्स टीम की प्लेयर है। और नवंबर का भी एक पाकिस्तानी वुमेन्स टीम से आने वाली प्लेयर जिनका नाम है सिदरा अमीन, इनको मिला है, ठीक है ना। सितंबर का भी अगर आपको याद रखना है तो सितंबर में भी आप देख सकते हैं कि सितंबर में भी इंडिया से विमेंस प्लेयर, विमेंस की कैटेगरी में हरमनप्रीत कौर को मिला था, ठीक है ना। और मेन की जो कैटेगरी थी उसमें मिला था मोहम्मद रिजवान को, मोहम्मद रिजवान जो पाकिस्तान मेंस टीम में है, तो मोहम्मद रिजवान को मेंस के लिए मिला था। और हरमनप्रीत कौर को ये विमेन की कैटेगरी में, फीमेल की कैटेगरी में मिला था। तो आई होप ये प्लेयर ऑफ द मंथ जो ICC player of the month हर महीने दिए जाते हैं उनके बारे में आपको एक सब पिछले ये तीन महीने का किसको किसको मिला ये पूरा यहाँ लिखा हुआ है, ठीक। चलो अब चलते अगले पॉइंट की ओर। आगे क्या है हमारे पास, अगला जो पॉइंट है वो है स्पाइस जेट को safety performer of the year का अवार्ड मिला है 2022 का। और ये safety performer of the year 2022 कौन देता है, तो ये देता है दिल्ली एयरपोर्ट। अब दिल्ली एयरपोर्ट ये दिल्ली का जो एयरपोर्ट है ये इंडिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है ऑफकोर्स, बराबर है, इसको जीएमआर मैनेज करता है। तो ये जो दिल्ली एयरपोर्ट है, ये दिल्ली एयरपोर्ट हर साल एक performance of the year, safety performance performer of the year, safety में कौन सी एयर, कौन सी कंपनी ने सबसे अच्छा काम किया है उस कंपनी को अवार्ड देती है। इस साल का अवार्ड किसको मिला, स्पाइस जेट को मिला। अब इसमें हमको हमारा जो ध्यान जाना चाहिए वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज पे जाना चाहिए। देखो क्या है, अभी कुछ दिन पहले हमने एक चीज पे चर्चा की थी, वो थी कि स्पाइस जेट सॉरी आईसीएओ यानी इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है ना, आईसीएओ ने सेफ्टी का ऑडिट किया था और वो सेफ्टी के ऑडिट में इंडिया की रैंकिंग आई थी। तो इंडिया की जो रैंकिंग आई थी आईसीएओ में वो फोर्टी एट्थ रैंक आया था हमको, और हमारा पिछले साल की कंपैरिजन में जो रैंक बढ़ा था वो बढ़ा था 102 से 48। तो ये बहुत ही बड़ी जंप इंडिया ने सेफ्टी ऑडिट में, सेफ्टी ऑडिट की रैंकिंग में जंप किया था। ये इतना बड़ा जो जंप हुआ था वो इसीलिए हुआ था क्योंकि इंडिया की जो एयरलाइंस की सेफ्टी है उसमें अच्छा परफॉर्मेंस दिया होगा। तो क्या फिर सारी इंडिया की जितनी भी एयरलाइन कंपनीज है उन सबका ऑडिट हुआ था? नहीं, तो वहां पे भी वो वक्त ऑडिट जो हुआ था वो स्पाइस जेट का हुआ था। तो स्पाइस जेट का ऑडिट में अच्छा हुआ, इसी से अंदाजा लगाया गया कि इंडिया में सेफ्टी ऑडिट्स अच्छे से चल रहे इसलिए हमारी रैंकिंग बढ़ी है। तो आईसीएओ की रैंकिंग में भी जो आईसीएओ की जो ऑडिट है उसमें भी हमारा रैंकिंग जो बढ़ा था वो बढ़ने का एक कारण आर स्पाइस जेट की सेफ्टी ऑडिट थी, है ना। और इसीलिए इस साल जीएमआर दिल्ली एयरपोर्ट जो है इसने safety performer of the year award जो दिया है वो दिया है स्पाइस जेट को। I hope ये चीज एकदम क्लियर हो गई होगी। एडिशनल कुछ इंफॉर्मेशन जो हमने आईसीएओ के बारे में तब भी देखी थी वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी कि इसका मॉन्ट्रियल कनाडा में हेडक्वार्टर है और 1944 में बनी ये ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक, I hope यहां तक एकदम क्लियर हो गया होगा। चले अगले पॉइंट की ओर। अगली कहानी क्या है? तो the next कहानी is about an award. An award जो ऐसे व्यक्ति के नाम पे दिए जाते हैं, दिया जाता है जो शंकराचार्य रह चुके हैं। तो सिक्सटी एट्थ शंकराचार्य है ना, सिक्सटी एट्थ शंकराचार्य, इनके नाम पे एक अवार्ड दिया जाता है जिसको एस I E S award कहा जाता है, है ना। ये सिक्सटी एट्थ शंकराचार्य थे। कौन? इनका नाम है श्री चंद्रशेखरेंद्र सरस्वती। श्री चंद्रशेखरेंद्र सरस्वती, इनके नाम पे ये twenty fifth S I E S award दिया जाता है। It is for it is called national eminence award. S I E S का मतलब है Shri Chandrasekharendra Saraswati national eminence award. Shri Chandrasekharendra Saraswati कौन थे? तो ये सिक्सटी एट शंकराचार्य थे। कहाँ के? तो ये कामोटी पीठम के सिक्सटी एथ शंकराचार्य थे। ठीक है, इनके ही नाम पे अवार्ड दिए जाते हैं नेशनल एमिनेंस के, और ये अलग-अलग कैटेगरी में दिए जाते हैं। जैसे एक कैटेगरी है पब्लिक लीडरशिप, तो पब्लिक लीडरशिप के कैटेगरी में जो अवार्ड मिला इस साल का वो दिया गया वेंकैया नायडू जी को। वेंकैया नायडू ये हमारे वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं इससे पहले, यानी फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट है, है ना। तो इनको मिला है पब्लिक लीडरशिप के लिए अवार्ड। इसके अलावा केरल के जो गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान, इनको भी पब्लिक लीडरशिप के लिए ही अवार्ड मिला है, है ना। तो आरिफ मोहम्मद खान इनको भी मिला। इसके अलावा रतन टाटा, इनको भी एक अवार्ड से नवाजा गया। इनकी जो कैटेगरी थी वो थी कम्युनिटी लीडरशिप। तो रतन टाटा इनको कम्युनिटी लीडरशिप इसके लिए अवार्ड मिला है, तो ये हमको याद रखना है, है ना। इसके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो कैटेगरी है उसमें दो अवार्ड्स दिए गए। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में पहला जो अवार्ड दिया गया वो दिया गया मार्तंड वर्मा शंकरम वलियानाथन को। मार्तंड वर्मा शंकरन वलियानाथन इनको मिला है। और दूसरे जो है वो है अजय सूद, जो कि साइंटिफिक एडवाइजर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, अजय सूद, इनको दूसरा साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अवार्ड मिला। और फाइनली जो अवार्ड मिला वो है स्पिरिचुअल लीडरशिप में। तो स्पिरिचुअल लीडरशिप में जो मिला वो हरिकथा, अ, आर्टिस्ट है विशाखा हरि, इनको ये अवार्ड से नवाजा गया। तो यहाँ पे काफी सारे अवार्ड्स दिए गए। ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन था, श्री शं-, चंद्रशेखरेंद्र सरस्वती, अ, इनके नाम पे ये अवार्ड दिए जाते हैं, है ना। और ये वेंकैया नायडू जी को अवार्ड मिला। इसके अलावा जिनको मिला है सबके नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो ये अवार्ड्स के बारे में सफिशिएंट इंफॉर्मेशन आपको मिल गई होगी, किसको मिला है, कौन सी कैटेगरी में मिला, सब क्लियर। चलो चलने का आगे। ओके, लेट्स मूव अहेड। आगे क्या है? आगे है सेबी से आया हुआ एक नॉड। नॉड मतलब ऐसा, दिस इज नॉडिंग, है ना। तो सेबी ने क्या किया, नॉड किया, बोले हाँ ठीक है करो, हाँ हाँ बोला है। किसको हाँ बोला है? सेबी गिव्स नॉड, हाँ, SEBI gives nod to AIF to raise money from FPIs. अब यहाँ पे दो चार वर्ड आ गए अलग अलग। एक पहला तो सेबी, सेबी हम सबको पता है, securities and exchange board of India. दूसरा यहाँ पे आया है एआईएफ, और तीसरा जो आया है वो है एफपीआईज, ठीक है ना। तो ये, ये देखेंगे क्या क्या है। एएफ, एआईएफ, इसका मतलब क्या है? एआईएफ का मतलब होता है alternative investment funds, alternate investment funds. यहां लिखूं क्या कहीं, तो यहां लिखते हैं अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड, है ना। तो ये तो हो गया एआईएफ। और एफपीआईज क्या है? तो एफपीआईज जो है वो है foreign, foreign portfolio investors, foreign portfolio investors. आपको ये दोनों नाम यहां दिख रहे होंगे। एआईएफ का मतलब है अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड और दूसरा है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स। हाँ, अब सेबी ने क्या कहा है वो हम यहां पे देखेंगे। सेबी ने कहा है क्या? सेबी ने एआईएफ को बोला है हाँ ठीक है आप कर सकते हो। क्या कर सकते हो? पैसा रेज कर सकते हो। किससे कर सकते हो? फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स से पैसा या फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट से भी आप पैसा रेज कर सकते हो। लेकिन उसमें सेबी ने कुछ चीजें डाली है। जैसे इन्होंने क्या कहा है कि जो भी इन्वेस्टर्स है जो इसमें पैसा डालेंगे उनका, जिनका भी पच्चीस परसेंट या उससे ज्यादा का कॉर्पस होगा, उनको, उनमें से जो भी व्यक्ति है जो ये 25% से ज्यादा ये फंड में पैसा डालेंगे, कॉर्पस होगा, उनका नाम सैंक्शंस लिस्ट में नहीं होना चाहिए। काई की sanctions list? United Nation Security Council की सैंक्शंस लिस्ट में नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज उन्होंने ये भी कहा कि ये ऐसे किसी भी देश के रेसिडेंट नहीं होने चाहिए जो कि एफएटीएफ की लिस्ट में है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की लिस्ट में है, है ना। तो एफएटीएफ की जो लिस्ट है उसमें हमको पता है ऐसी कंट्रीज होती है कि जो टेररिज्म वगैरह को फंडिंग करती है। पाकिस्तान का नाम इसकी ग्रेड लिस्ट में हमेशा था। तो आ, इनको फंडिंग करने वाली ऐसी कंट्रीज की जो लिस्ट है वो एफएटीएफ बनाता है। तो ऐसी कंट्रीज का व्यक्ति आपके किसी भी अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड में 25% से ज्यादा का वो पैसे उसके नहीं होने चाहिए, बराबर है, क्योंकि वो पैसा का सोर्स पता नहीं होता, गलत भी हो सकता है, बराबर। दूसरा चीज, वो व्यक्ति, वो व्यक्ति खुद किसी सैंक्शंस लिस्ट में नहीं होना चाहिए, ऐसे लिस्ट में कि जिसपे सैंक्शंस लगे हैं, सैंक्शंस लगे मतलब रोक लगी है, किसके द्वारा? यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज इसमें सेबी ने बोली है। काय में क्या करते वक्त कि अगर अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड को फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स से में से पैसा बनाना है तो। अब एक चीज और ये भी थी कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स ये है क्या या क्या करते हैं। देखो, एक तो आपने सुना होगा नाम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई, बराबर है, और ये है एफपीआई। अब ये एफडीआई क्या है और ये एफपीआई का है, क्या है, इसको मैं शॉर्ट में आपको समझा देता हूं, शॉर्ट में एकदम। एफडीआई मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या होती है कि समझो मुझे किसी आ, किसी कंट्री में किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना है, बराबर, तो मैं वो कंपनी के बड़े से शेयर्स खरीद लूं, ज्यादा शेयर्स खरीद लूं, तो ये कंपनी में मेरी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी, बराबर है। अब मैं वहां पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में भी आ सकता हूं, बराबर है, 50% से ज्यादा शेयर्स अगर मैंने ले लिए तो मैं वहां का ओनर भी बनूंगा। फिर वो कंपनी कैसे चलेगी ये मैं डिसाइड करूंगा, बराबर है। तो I am physically invested in that company. लेकिन ये तो एफडीआई में हो गया। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में क्या होता है? इसमें क्या होता है कि इसमें कोई भी व्यक्ति या इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन कहाँ के? दूसरे देशों के। तो समझो मैंने ऐसा डिसाइड किया, मुझे ऐसे लगा कि मैं किसी कंपनी में तो इन्वेस्ट कर रहा हूं, लेकिन वो कंपनी में इन्वेस्ट करना यानी मुझे बहुत ध्यान लगाना पड़ रहा है। एक तो ये लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट हो गई, मुझे कल अगर लगा नहीं यार इसमें मजा नहीं आ रहा या मुझे प्रॉफिट नहीं हो रहा तो मैं पैसे वापस निकालने में तकलीफ होगी बहुत, बराबर है, क्योंकि अब तो कंपनी का ओनर बन गया हूं मैं।
तो उसके अलावा मैं क्या सोच सकता हूँ फिर, इससे अच्छा हम क्या करेंगे, पैसा बहुत है तो पैसा लगा देंगे किसी गवर्नमेंट बॉन्ड्स में या सिक्योरिटीज में दूसरी कंट्री की, कि मुझे ऐसा लगता है यहां से ज्यादा तो प्रॉफिट वहां मिल रहा है, तो उसमें पैसे लगा दिए, अब वो रहेंगे शॉर्ट टर्म के लिए, जब तक पैसा बढ़ रहा है बढ़ने दो, बाद में पैसा निकाल लेना। तो इट इज शॉर्ट टर्म के लिए foreign portfolio investment, it is done in government securities और बॉन्ड्स। ये एक मोटा मोटा कंसेप्ट आप ध्यान में रख सकते हो, ठीक है ना। तो आपको एफडीआई और एफपीआई इनका एक मोटा मोटा डिफरेंस तो पता चल गया होगा। साथ में अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड्स अब ऐसे ही फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट से पैसा उठा सकता है। तो फिर अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड ये क्या चीज है? ये बेसिकली प्राइवेट फंड होते हैं जो पूलिंग के द्वारा बनाए जाते हैं, बराबर है। तो these are more और लेस प्राइवेट फंड। तो अब इनको बोला है ठीक है आप एफपीआई से पैसा बना सकते हो, लेकिन कुछ चीजों का ध्यान रखना है। कौन सी चीज? कि जो व्यक्ति आपके फंड में पैसा लगाएगा, अगर वो 25% या उससे ज्यादा का कॉर्पस में इन्वेस्ट करता है तो उस व्यक्ति का नाम यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल द्वारा जारी की गई सैंक्शंस लिस्ट में नहीं होना चाहिए। वो व्यक्ति किसी भी ऐसे कंट्री का नागरिक नहीं होना चाहिए अगर वो जो कंट्री एफएटीएफ की लिस्ट में है, बराबर है। तो इन कुछ चीजों का नाम, इन कुछ चीजों के बारे में सेबी ने हाँ कहा है, ठीक है। तो आई होप यहां तक एकदम क्लियर हो गया होगा पॉइंट। आगे चलेंगे हम अगले पॉइंट पे। अब एक फिल्म फेस्टिवल की बात करेंगे। फिल्म फेस्टिवल कहां हो रहा है? फिल्म फेस्टिवल, फिल्म फेस्टिवल हो रहा है नेपाल के काठमांडू में। नाम क्या है फिल्म फेस्टिवल का? तो फिल्म फेस्टिवल का नाम है इंटरनेशनल माउंटेन फिल्म फेस्टिवल, है ना। इंटरनेशनल माउंटेन फिल्म फेस्टिवल कहां हो रहा है ये? ये हो रहा है, जैसे मैंने अभी कहा, ये हो रहा है काठमांडू में, नेपाल में, है ना। और कौन से नंबर का एडिशन है? तो ये 20वां एडिशन है, ट्वेंटिएथ एडिशन। तो twentieth edition of Kathmandu international mountain festival kicked off in Kathmandu, Nepal, है ना। और ये कब से कब तक हो रहा है? तो ये हो रहा है नहीं, हो, हो गया, खत्म, खत्म हो गया। कब से कब तक हुआ? 8 दिसंबर से लेके 12 दिसंबर तक, 4 दिन लेके खत्म हो गया। बहुत सारी दुनिया भर से आई हुई फिल्में यहाँ पे दिखाई गई थी। तो हो नहीं रहा है, ये हो गया है। कब से कब तक हो गया? 8 दिसंबर से 12 दिसंबर तक हो गया। देखो पिछले 2 साल तो कोविड की वजह से फिजिकल स्क्रीनिंग नहीं हो पाई थी, पर ये बार फिजिकल स्क्रीनिंग हुई, काफी दर्शकों ने इसे वहां पे जाके एंजॉय की मूवीज को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फिल्म फेस्टिवल है जो जिसका ट्वेंटिएथ एडिशन काठमांडू में हुआ, ठीक है। चलो इससे ज्यादा, इससे ज्यादा इस पॉइंट में कुछ नहीं है, इतना ही आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट अगले पॉइंट पे चलते हैं, और ये है आज का आखिरी पॉइंट जो हम रोज डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंस उस डे का क्या है। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट दिन है, कौन सा? नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे है आज, sorry national energy conservation day. National energy conservation day ये जो डे शुरू हुआ था, ये ब्यूरो ऑफ, आपको यहां दिखागा बी डबल ई दिख रहा है, बी डबल ई, तो बी डबल ई का मतलब है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, है ना। एनर्जी को एफिशिएंटली यूज करने के लिए जो एक ऑर्गेनाइजेशन है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही ऑर्गेनाइजेशन है ना, it is constituted under government of India by an act, ठीक है। तो ये ये बी डबल ई है, ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर आता है और ये ब्यूरो या ये एजेंसी ऑर्गेनाइज करती है हर साल नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे के दिन, डे के नाम से, है ना। और ये कब होता है? तो ये होता है 14 ऑफ दिसंबर को, ठीक है। तो ये चीज एकदम क्लियर हो गई होगी। आ, आ, और काफी सारे अवार्ड्स वगैरह भी दिए जाते हैं इसमें। हमको क्या करना है, हमको तो इसकी थीम याद रखनी है। थीम क्या है इसकी? For your better tomorrow save energy today. कल अगर बेहतर, कल अगर कल का जो दिन है, जो कल अगर हमको बेहतर बनाना है तो आज हमको एनर्जी सेव करनी पड़ेगी। एग्जाम के दिन के लिए याद रखो, लेकिन ये एनर्जी जो हम बाहर से बना के ले रहे हैं वो, लेकिन आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए, यानी अगर आपको कल आपका बेहतर बनाना है तो आज मैक्सिमम एनर्जी का यूज करना पड़ेगा जो तुम्हारे अंदर है। तुम्हारे अंदर की एनर्जी का मैक्सिमम यूज करोगे तो ही कल बेहतर बनेगा, ठीक है ना। तो इससे आप थीम को रिलेट कर सकते हो, ठीक है। जो हम एनर्जी बाहर से ले रहे हैं, जैसे ये लाइट्स लगे हैं, ये सब लगा हुआ है डिजिटल बोर्ड, ये सब, ये एनर्जी हम आज कम यूज करेंगे तो हमको उतने ही ज्यादा दिन आगे मिलेगी। पर कल अगर हमको एग्जाम या हमारी जॉब की केस में बात अगर हम करें तो कल हमें अगर अच्छी जॉब चाहिए, हमको अगर कल बेहतर बनाना है हमारा, तो आज पूरी एनर्जी से काम करना पड़ेगा, ठीक। तो आज आई थिंक कि आज के सारे पॉइंट्स एकदम क्लियर हो गए होंगे। अब हम यहीं रुकेंगे। Thank you very much.